हेलो माई दियो स्टूडेंट्स हाव आप सब ठीक हैं शुरक्षित होंगे स्टूडेंट्स वेलकम बैग टो आवर चैनल आवर वीडियो ओके बच्चो चालो क्या आप लोगों को याद है कि लास्ट वीडियो में अमने क्या पढ़ा था स्टूडेंट्स लास्ट वीडियो में हमने पढ़ा था शब्दों का अभ्यास है ना बच्चो शब्दों के बारे में हमने देखा था कई सारे चित्रा हम देख ते गये थे और हम शब्दों उसके लिखते गये थे कि कौन सा चित्रा क्या है रहत ना बच्चों ऑर हम उसके नीचे उसका नाम भी देखते गये थे तो शब्दों का अव्यास I hope आप सब लोगों को अच्छे से समझ में आ गया था तो अब next listen है कि chapter number 7 और उसका नाम है वाहन ओके बच्चो लाइस्ट वीडियो में जैसे कि मैंने बोला था कि वाहन के बारे में देखेंगे हम next वीडियो में तो आज बच्चो हम पढ़ेंगे वाहनों के बारे में तो क्या आप लोग जानते हो वाहन मतलब तो सबसे पहले तो वाहन मतलब गुजराती उसका वाहन ही होता है लेकिन साधन सब है ना वीकर्स यानि साइकल, बस, रिक्षा, बेलगाडी, स्कूटर ये सारे वाहन में आ जाते हैं ओके बच्चो तो आज हम डिटेल में देखेंगे कौनसे वाहन को क्या कहते हैं और उसका उप्योग किस तरह होता है ओके बच्चो तो आप लोग रेडी हो ना ओके और ये वाहनों के बारे में स्टार्ट करने से पहले जानकारी देने से पहले मैं आपको एक और जानकारी देना चाहूंगी कि वाहनों ने हमें बहुत अच्छी सुविदा दी है पहले के जमाने में हमें कई एक जगह से दूसरी जगह जाना हो तो हमें बहुत स्ट्रगल करना पड़ता था मतलब बहुत दिन भी लग जाते थे और बहुत टाइम भी जाता था लेकिन आज टेट्निकल क्षेत्र ने इतना विकास किया है कि हम वाहनों के माधियं से एक जगह से दूसरी और बहुत ही जल्दी पहुँच पा रहे हैं ओके बच्चो तो आईए जाते हैं उन्ही वाहनों के बारे बच्चो सबसे पहले देखों ये शित्रा क्या दिख रहा है अपको गोडागाडी है ना बच्चो यह आधुनわか्छा पहले जमाने के पहले के जमाने में एक जगह से दूसरी जगह जाने के लिए गोडागाड़ी का उप्योक होता था गोड़े लगाया जाते थे और पीछे थोड़े बैठने के लिए उस बनाया जाता था कि जिससे आराम से दो तो इन लोग बैठ सके ओके बच्चो और गोड़ा गाड़ी मतलब गोड़ा वो दोड़ने में बहुत तेज होता है इसलिए पहले के जमाने में गोड़े तेज दोड़ते थे तो उसकी गोड़ा गाड़ी बनाई गई थी तो लोग इसका उपयोग करते थे और ये पहले का साधन है इसलिए ये भी साधन में आता है गोडा गाली ओके बच्चो चलो दूसरा साधन है रिक्षा देखो बच्चो ध्यान से रिक्षा तो बच्चे रिक्षा में दो तिन लोग आराम से आ जा सकते हैं ओके बच्चो हम रिक्षा का उप्योग करते हैं येस बार जब हम दिकलते हैं कहीं हमें जाना हो तो हम रिक्षा का उप्योग भी करते हैं दो तिन लोग आराम से आ जा सकते हैं रिक्षा में फिर है साइकिल देखो बच्चों साइकिल कैसी दिखती है तो साइकिल दो पहियों की होती है बच्चों ये एक दो पहिये वाला साडन है कि जिसमें दो लोग सवार हो सकते हैं ए इच्छे एक बैठ सकता है और कोई एक चलाए अपने आप से ऐसी भी साइकल होती है सब चूड़ेंट्स अभी तो बहुत सारे प्रकार की साइकल है ना घियर वाली उसके पहईया बाद इमोटे डाइप के ओना यह वाली वह सारी प्रकार की साइकल अभी अवेलेबल है फिर ह बैल घाडि देखो बच्छों बैल घाडि बैल मतलब गाय है ना बैल येज तो उसका भी उपयोग होता था जैसे कोडा गाडी रैसे बैल गाडी एक जगह से दूसरी जगह जाने के लिए पहले की जमाने में गाव के लोग बैल गाडी का उपयोग करते थे क्योंकि गाव के लोगों के पास गाई बहुत सारी होती है तो टाइम जादा ना जैसलिए वो गाई का उपयोग करते थे गाई का उ देख सकते हो स्कूटर स्कूटर पर अभी जादा देखने को नहीं मिलता लेकिन उसके जगह कुछ एक्टिवा टाइप का आया है विकर है ना येस तो वही एक स्कूटर जैसा ही है थोड़ा सा लेकिन स्कूटर प्रॉपर ऐसा था पहले और अब उसका न्यू वर्जन देखा जाये तो एक्टिवा लाइक है ना येस तो वह भी दो पईये वाला साधन है और वह भी स्पीड में चलता एक जगत से दूसरी जगत जाने के लिए यह उप्योग इसका होता है ओके बच्चों इसमें दो लोग सवार हो सकते हैं और एक्टिवा आजकल बहुत ही उप्योग और पहले स्कूटर उसके बाजू में पैठने के लिए भी सुविधा थी आपको पता है ना येस तो उसमें पहले के दमाने में उस एस ताइब का स्कूटर भी था जो अभी जादा देखने को नहीं मिलता तकिन उसकी जगह हम एक्टिवा देख सकते हैं ओके चलो बच्चो अब हैं बस बस कई सारे प्रकार की हो सकती है जैसे कि बहुत लंबी थोड़ी सी छोटी लगजरी बस सारे प्रकार की बस हो सकती है तो समूह में थोड़ी जादा मात्रा में कई लोगों को जुन्ट में कई जाना हो आना हो तो बस का उप्योग होता हैं हम कई प्रवास पे यात्रा करने है ना बच्चों तो किसमें जाते हैं यह समने लक्षैमें एक तो बच्छं में बच्छं में यह फॉर्वीलर मतलब चार पहिये वाली कार कि जिसमें थोड़ी फैमिली चार-पांच लोग आ सकते हैं और आवन-जावन कर सकते हैं ओके बच्चो तो यह है मॉटर कार की जो फैमिली के लिए अच्छी है अपनी फैमिली के साथ कई हमें जाना हो तो इसका उप्योग कर सकते हैं जिसे दूब भी नहीं लगती है ना फुरा पैक हो जाता है येस फिर है ट्रक बच्चो ट्रक तो ट्रक का उप्योग माल सामान आने जाने में होता है ओके बच्चो, ट्रक बहुत बड़े-बड़े square parts भैफिर माल, सामान, ये सब ट्रक आता है और लाता है और ले जाता है, या काम ट्रक वाहान का है ओके बच्चो, तो इसका उप्योग माल सामान लाने-ले जाने में होता है फिर है बच्चो रेल गाडी देखो त्यान से बहुत लंबी होते हैं उसमें बारी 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 से डिब्बे होते हैं आप बोलते हैं उसको वह जुड़े हुए होते हैं और वहाँ पैसेंजर भी बैठते हैं तो वह अच्छे से मुसाफरी करते हैं रेल गाडी और एक और भी चान्टेंड वाली रेल गाडी आती हैं जिसमें माल सामान की आता है और जाता है सब मुसाफपरी के लिए वी होता है अप के बच्चो समझ गए नहीं अब लोग बैठे हो ईएज आपने रिलUNG जणी तो देखियोगी और कुछ बच्चो उने नहीं देखी होगी तो वो यह धेखे कुछ ऐसे रेल काड़ी दिखती है Okay बचो चलो, अब है हवाई जहाथ बैसका नाम ही हवाई जहाथ है हवा में चलने वाला Okay पानी का जहाज होता है वर से हवावाला जहाज okay बच्चों की प्लैंच एंड विमान हैना यह तो हम उसमें भी साफरी कर सकते हैं कई दूर देश में जाना विदेश में सफर करना तो हमें हवाई जाज का उप्यों करना पड़ता है उसमें बहुत सारी सुविदाये होती है क्या आप लोग कर सकते हूं कि इतना भारी इतना भारी जो है यह साधन तो कैसे हवा में उड़ स सकता है यहीं तो है टेक्ट्नोलोजी है ना बच्चों कि आज कल कितना जाधा विकास हुआ है यइस सकते हैं एक जगह से दूसरी जगह दूर देश जाने के लिए ओके बच्चों तो आप समझ गए आज हमने कितने साधनों के बारे में देखा तो हमने गोडा गाड़ी रिक्षा साइकल बैल गाड़ी स्कूटर बस मौटर ट्रक रेल गाड़ी और हवाई जास के बारे में देखा और उन्सबी के बारे में भी हमने जाना की किस का किस तरप होता है रह sus के बारे में जाने में आए तो और आप लोग समझ भी गए होंगे तो बच्चों यह लेसन आपको अच्छे से अच्छे एंडराटिक से लिख लेना है और अच्छे से याद कर लेना है थैंक यू